HELLO FRIENDS, sunita green plants channel में मैं आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं बहुत दिनों के बाद ये वीडियो डाल रही हूँ, तो प्लीज़ आप देखिए ज़रूर।
फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक विंटर फ्लावर के बारे में बताऊंगी। ये देखिए, ये एस्टर के फ्लावर हैं, एस्टर का प्लांट है ये। इसमें मैंने तीन कलर लेके आया है, एक पिंक लाया है, डार्क पिंक, लाइट पिंक है और वॉयलेट कलर है।
ये देखिए, ये इसकी पत्तियों को आप देख रहे हैं, आ, ये एस्टर की ही पत्तियां हैं, लेकिन आप जब इसके फूल को देखेंगे तो आपको लगेगा कि क्राइसेंथेमम का प्लांट है ये, यानी सेवंती आपने देखा होगा तो ये उसके जैसे दिखता है बिल्कुल। बस ये पत्तियों को अगर आप देखें तो थोड़ा डिफरेंस समझ में आता है कि ये क्राइसेंथेमम का प्लांट है या फिर एस्टर का प्लांट है। ये देखिए, लाइट पिंक मेरे पास है, ये अच्छा लगता है ये कलर तीनों बहुत अच्छे लगते हैं, इसीलिए मैं इसे लेकर आई हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप इन्हें लेकर आए मार्केट से ख़रीद करके, तो जैसा मैंने लाया था इसे, तो ये पॉलीथीन में पैक थे, तो मैंने इन्हें अलग से आ, मतलब पॉलीथीन से हटा करके इसे पॉट में लगाया है, पॉट में शिफ्ट किया। ये देखिए, ये अच्छी फ्लावरिंग हो रही है अभी। तो फ्रेंड्स, आप जब इसे लेकर आएँ तो ऐसे एक पॉट में ही शिफ्ट करें और इन्हें तीन दिन के लिए, मिनिमम तीन दिन के लिए इन्हें शेडी एरिया में रखें, क्योंकि इन्हें ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती है। मॉर्निंग में अगर आप इन्हें बारह बजे तक की धूप दे दें तो बहुत अच्छा रहेगा, और फिर इसे दोपहर में थोड़ा शेडी एरिया में रख दीजिए, और फिर शाम के समय जो धूप रहती है उसे थोड़ी सी धूप दिखा दीजिए आप, तो ये अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं। दोस्तों, ये प्लांट विंटर का है, तो इसीलिए अगर आप चाहते हैं ये ये दो तीन महीने ही रहते हैं और अच्छी फ्लावरिंग करते हैं दो तीन महीने ही, तो आप इसमें अच्छे से खाद डालते रहिएगा और इसके लिए वाटर की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, तो आप इस इसमें ज़्यादा पानी मत डालिए। इसके लिए वेल ड्रेन सॉइल रहना चाहिए ताकि यहाँ से पानी निकल जाए और इसमें ज़्यादा पानी भरा ना रहे। ये सब में से ज़रूरी है कि पानी निकलना चाहिए, क्योंकि नहीं अगर जमा रहेगा पानी तो इसमें पौधे जो होते हैं वो सड़ने लगते हैं और पत्तियां भी फिर गलने लगती है इसकी, इसीलिए आप इसमें ज़्यादा पानी भी मत डालिए। जब ये फूल जब मान लीजिए ख़राब होने लगे या फिर मुरझाने लगे तो आप इसे तोड़ करके अलग कर दीजिएगा।
और फ्रेंड्स, अगर आप इसके सीड्स चाहते हैं तो जो फूल आप तोड़ के अलग करेंगे उसे या तो कहीं रख दीजिए, सूखने दीजिए, और क्योंकि वो सूख करके ही आपको सीड दे पाएगा, तो आप इसे अच्छे से संभाल के रख लीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि इसे पेड़ में ही रहने दिए, आप इसे सूखने दें यहीं पर, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, यहीं पे सूखने दीजिए, तो आप इससे फिर सीड भी बाद में प्राप्त कर लेंगे। ये देखिए, जब ये सूख जाएंगे तो आपको ऐसे दिखेंगे सूखने के बाद में थोड़ा, तो आप इसे अच्छे से कलेक्ट करके रख लीजिएगा और जब सीज़न आए तो फिर आप इसे डाल दीजिएगा फिर से। सबको ऐसे ही करना है आपको, जितने भी कलर के आप फ्लावर लेके आएंगे उन सबको आप ऐसे ही रख दीजिएगा। यहाँ से जैसे आप मान लीजिए तोड़ते हैं फूल को जो ख़राब हो चुका है, मुरझा चुका है, तो उसके बाद में ग्रोथ अच्छी होगी, इसीलिए तोड़ना ज़रूरी रहेगा। दोस्तों, मैंने आपको एस्टर के प्लांट को लगाने की पूरी प्रोसेस बता दी है, लेकिन अगर फिर भी आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर दीजिए, मैं आपको बता दूंगी। और अगर कोई क्वेरी है आपकी तो। मेरा वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स धन्यवाद, और इसे शेयर एंड कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा। Thank you.